नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए जानते हैं इसकी सिर्फ एक चुटकी मोटी से मोटी तोंद को फुटबॉल से गेंद बना देगी। जी हाँ, मतलब कि छोटी कर देगी। पेट के निचले भाग की चर्बी घटाना। मोटापे से पीड़ित व्यक्ति को अपनी चर्बी कम करने के लिए बहुत से उपाय मिल जाएंगे, लेकिन जब बात कमर की या उसके निचले भाग की चर्बी की कम करने की हो तो फिर सभी उपाय व्यर्थ हो जाते हैं। लेकिन आज हम आपको कमर की चर्बी या पेट के निचले भाग की चर्बी कैसे कम कर सकते हैं उसके लिए ऐसे चमत्कारी घरेलू उपाय बताएंगे जो देखते ही देखते आपके भारी भरकम कमर के कमरे को बिल्कुल स्लिम और फिट कर देगा, क्योंकि इन चौदह पदार्थों से पेट की चर्बी घटना काफ़ी आसान हो जाता है। आजकल की लाइफस्टाइल कुछ ऐसी हो चुकी है कि हम न चाहकर भी अपने शरीर का वजन बढ़ाते चले जा रहे हैं। कुछ लड़कियों का पूरा शरीर देखने में पतला लगता है पर पेट काफ़ी ज़्यादा निकला हुआ होता है, लेकिन जब आप किलो भर वजन कम करने लगेंगी तो बेली फैट अपने आप ही ख़त्म होने लगेगा। बैलेंस डाइट और रेगुलर एक्सरसाइज करने से आप अपना वजन कंट्रोल कर सकते हैं। आपको कुछ ऐसे फूड बताऊंगा मैं जिसे खाने से आप अपने पेट के निचले भाग की चर्बी को कम कर सकते हैं। मैं आपको कोई डाइट करने के लिए नहीं बोल रहा हूं, बल्कि यह ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जो जल्दी से वजन कम करते हैं, जैसे नींबू पानी, जड़ी बूटियां, ग्रीन टी इत्यादि। आइए जानते हैं इनके बारे में। चौदह चमत्कारी खाद्य पदार्थ जो पेट के निचले भाग की चर्बी को कम करते हैं। सबसे पहले तो पानी। पेट के नीचे की चर्बी को घटाने के लिए हर रोज सात से आठ ग्लास पानी जरूर पिएं। इससे शरीर की गंदगी बाहर निकलेगी और आपका मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा, जिससे कि आपका वजन कम होगा। जड़ी बूटियां, आपको सोडियम लेना कम करना होगा, नहीं तो शरीर में पानी की मात्रा बढ़ेगी और आप मोटे लगेंगे। भोजन में नमक की मात्रा को कंट्रोल करें और इसे कंट्रोल करने के लिए कुछ तरह की जड़ी बूटियों का सेवन करें। त्रिफला खाएं और वजन घटाएं। आंवला, आंवले के जूस का सेवन भी आप कर सकते हैं। शहद, मोटापा बढ़ने की एक और वजह है, वह है चीनी की मात्रा। चीनी की जगह पर आप शहद का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा दालचीनी, आप अपनी सुबह की कॉफ़ी या चाय या फिर पानी में दालचीनी पाउडर डालकर सेवन कीजिए, इससे ब्लड शुगर कंट्रोल कर सकते हैं आप। यह एक चीनी को रिप्लेस करने का अच्छा तरीका भी है। इसकी एक चुटकी पानी के साथ रोजाना सेवन करने से मोटी से मोटी तोंद भी पतली हो जाती है। ये चर्बी को गला देता है। ड्राई फ्रूट या सूखे मेवे, फैट को कम करने के लिए आपको फैट खाना पड़ेगा। जी हाँ, कई लोग इस बात पर यकीन नहीं करते हैं, लेकिन मेवों में अच्छे फैट पाए जाते हैं।
तो ऐसे में आप बादाम, मूंगफली और अखरोट इत्यादि का सेवन करें। इनमें हेल्दी फैट होता है जो शरीर के लिए ज़रूरी होता है। एवोकाडो, इसमें ऐसा वसा होता है जो शरीर के लिए आवश्यक होता है। इसका जूस पीने से आपका पेट पूरे दिन भरा रहेगा और आप ओवर ईटिंग नहीं करेंगे। संतरा, आपको जब भी भूख लगे तो उस समय अपने पर्स या बैग में संतरे रखें, इससे पेट भी भरा रहेगा और आप मोटे भी नहीं होंगे। दही, अगर आपको पतला होना है तो अनहेल्दी डेजर्ट खाने से बचें और इसकी जगह पर दही खाएँ। इसमें बहुत सारा पोषण होता है और कैलोरी बिल्कुल भी नहीं होती है। ग्रीन टी, ग्रीन टी दिन में एक कप ग्रीन टी पीने से लाभ मिलता है। इससे शरीर का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है और फैट बर्न होता है। सालमन, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो कि शरीर के लिए ज़रूरी वसा है और शरीर को अच्छे से कार्य करने के लिए मदद करता है। यह फैट आपका पेट पूरे दिन भरा रखता है और ज़्यादा खाने से बचाता है। ब्रोकली, इसमें विटामिन सी होता है और साथ ही यह शरीर में एक तत्व बनाता है जो कि शरीर फैट से एनर्जी को बदलने में प्रयोग करता है। नींबू, रोज़ सुबह नींबू पानी पीने से आपकी चर्बी कम हो सकती है। अगर पानी गर्म हो तो और भी अच्छा है। इसमें शहद मिला करके आप पीजिए। लहसुन, कच्चा लहसुन चबाने से पेट की निचले भाग की चर्बी कम होगी। अगर इसमें थोड़ा सा नींबू का रस छिड़क दिया जाए तो और भी अच्छा होगा। इससे पेट भी कम होगा और ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा रहेगा। अदरक, अपने भोजन में अदरक को शामिल करें क्योंकि इसे खाने से पेट के निचले भाग की चर्बी कम होती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि इंसुलिन को बढ़ने से रोकता है और ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखता है। पेट की चर्बी तेजी से खत्म करने के लिए अब प्रयोग जान लीजिए। आधुनिक जीवन शैली के कारण शारीरिक गतिविधि कम हो जाती है। कम शारीरिक गतिविधि के कारण हमारा शरीर मोटा हो जाता है, जिससे वजन बढ़ जाता है और स्वास्थ्य पर हानिकारक प्रभाव डालता है। मोटापा अनगिनत बीमारियों का स्रोत है, जिनमें से कुछ इस प्रकार से हैं, आइए जान लेते हैं। घुटने का दर्द, मधुमेह, दिल संबंधित बीमारियां और उच्च रक्तचाप इत्यादि। यदि कोई व्यक्ति स्वस्थ जीवन शैली और ayurvedic जड़ी बूटी का पालन करता है तो इससे वजन कम हो सकता है और मोटापे के खराब प्रभावों को कम किया जा सकता है। वजन घटाने के लिए कुछ ayurvedic जड़ी बूटियां हैं जिनका आप पाउडर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, वजन घटाने के लिए दो ayurvedic जड़ी बूटियों के बारे में अब हम आपको बता रहे हैं। सबसे पहले त्रिफला, हरित की, विभातिकी और अमला की, अर्थात हर्रा, बहेड़ा और आंवला नाम की तीन जड़ी बूटियां एक शक्तिशाली मिश्रण है ये जड़ी बूटियों का। यह कब्ज कम करने और पाचन में सुधार करने में बहुत प्रभावी है। यह पाचन तंत्र में अवरोधन को साफ करने में भी मदद करता है। इसे विटामिन सी और कैल्शियम का सर्वश्रेष्ठ स्रोत माना जाता है। ये विषाक्त पदार्थों को नष्ट करने और शरीर को पोषण करने में सहायक हैं। त्रिफला शरीर से अतिरिक्त वसा साफ करने में भी मददगार है। आप त्रिफला की एक चम्मच हल्के गर्म पानी से प्रतिदिन सुबह लें, आपको लाभ नजर आने लगेगा। इसके अलावा अशोक अशोक वजन घटाने के लिए प्राकृतिक जड़ी बूटी है। इसके फूल पीले नारंगी रंग में होते हैं। इस पेड़ के सूखे छाल, स्टेम और फूलों में औषधीय गुण मौजूद होते हैं, जो बवासीर, मासिक धर्म संबंधी विकार, जलन को कम करने, कीड़े निकालने, सूजन को कम करने और रक्त की अशुद्धियों को हटाने में मदद करता है। पेट की चर्बी तेजी से खत्म करने का प्रयोग टू जान लीजिए। बदलती जीवन शैली से आजकल पेट की चर्बी का बढ़ना बहुत ही ज़्यादा इंसानों में पाया जा रहा है। लगभग 60 प्रतिशत लोगों को पेट की चर्बी का सामना करना पड़ता है। पेट की चर्बी बढ़ने से वजन बढ़ जाता है और साथ ही साथ पेट भी बाहर निकल जाता है, जिससे उठने, बैठने, शौच करने और भी बहुत सारे कामों में दिक्कत होती है। लेकिन क्यों न कुछ ऐसा तरीका अपनाया जाए जिससे पेट की चर्बी आसानी से कम हो जाए और तरीका भी खुद ही बना लें। तो आज के इस हमारे वॉइस ओवर में हम आपको एक ऐसा तरीका बताने वाले हैं जिसे यूज करके आप अपने पेट की चर्बी को बहुत हद तक कम कर सकते हैं। तो यदि आप भी अपने पेट की चर्बी कम करना चाहते हैं तो आप ज़रूर सुने अंत तक ये वॉइस ओवर। आवश्यक सामग्री नोट कीजिए। तीन चम्मच अलसी का बीज, दो चम्मच जीरा, दो चम्मच अजवाइन। अब बनाने की विधि जान लीजिए। सबसे पहले अलसी के बीज को खूब अच्छे तरीके से दो से तीन मिनट तक गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद इसे कुछ समय तक अच्छे से ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसे खूब अच्छे तरीके से बारीक पीस लेंगे। अब तीन चम्मच अलसी के बीज, दो चम्मच जीरा और दो चम्मच अजवाइन को मिक्स करके अच्छे से ग्राइंड करना है, तब तक जब तक कि खूब अच्छा बारीक चूर्ण न बन जाए। अब इसके इस्तेमाल करने की विधि जान लीजिए। इस चूर्ण को इस्तेमाल करने के लिए एक चम्मच चूर्ण हल्के गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट लेना है, यानी इस चूर्ण को नाश्ते से पहले लेना है। और यदि आप दिन में दो बार लेना चाहते हैं तो सुबह नाश्ते से पहले और शाम को खाने से पहले हल्के गुनगुने पानी के साथ लीजिए। और ये कोशिश करिए कि पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए। दिन में दो बार यूज करने से पेट की चर्बी जल्दी ही खत्म हो जाएगी। इसे आप कम से कम 10 दिन तक लगातार यूज करें, फिर इसका कमाल आप देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इस प्रकार से आप अपने फैट को कम कर सकते हैं, वजन को नियंत्रित कर सकते हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।